दोस्तों forty third GST council meeting के अंदर एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया गया था कि जीएसटीआर वन की लेट फ़ीस जो अभी तक पोर्टल आपसे चार्ज नहीं करता था, वो अब पोर्टल आपसे चार्ज करना स्टार्ट करेगा आपकी जीएसटीआर थ्री बी के अंदर, जो काफ़ी शॉकिंग था सभी GST टैक्स पेयर्स के लिए। और सभी जो है बार बार ये सवाल पूछ रहे हैं क्या GST पोर्टल पर जो लेट फ़ीस कैलकुलेट होकर के आ रही है, क्योंकि काफ़ी कंफ्यूजिंग है लेट फ़ीस लेट फ़ीस को रेशनलाइज कर दिया गया है जीएसटीआर थ्री बी के लिए भी, जीएसटीआर वन के लिए भी, तो समझना बड़ा मुश्किल हो रहा था कि ये कैलकुलेशन कैसे हो रही है, क्या जीएसटीआर वन की लेट फ़ीस यहाँ पे लग करके आ रही है। और अब जो मैंने काफ़ी सारे सोशल मीडिया पर एक जो ये पोस्ट काफ़ी ज़्यादा सर्कुलेट हो रहा है, जिसको लेकर के मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये अपडेट तो हम नहीं कह सकते, लेकिन ये कन्फ्यूजन मैं आपकी क्लियर कर रही हूँ इस वीडियो के थ्रू। दोस्तों, जब हम अपनी जीएसटीआर फाइलिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे इस चीज़ का स्क्रीनशॉट आपको दिखाई देगा जो कि काफ़ी ज़्यादा शेयर किया जा रहा है कि late fees for the month include late fees charge due to delay in filing GSTR one, GSTR four. अगर जो जीएसटीआर फोर किस केस में अगर आप कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर्स हैं and late fees was not fully in GSTR 4 of the tax period and previous month late fees charged due to delay in filing आपकी थ्री बी की वजह से लग करके आ रही है। तो इसको लेकर बहुत कंफ्यूजन बनी हुई है कि क्या हमारी थ्री बी के अंदर जो लेट फीस लग करके आ रही है वो हमारी G S T R one की लग करके भी आ रही है। तो दोस्तों, जिस ऐसा अभी तक तो आ, कोई भी आ, जो है चार्ज नहीं किया जा रहा है G S T R one की लेट फीस का, अभी थ्री बी के अंदर अभी तक तो चार्ज नहीं हो रही है। This is for your information purpose only. ये जो है अभी ये नहीं स्टार्ट हुआ है, दिस ये अभी केवल आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए अभी एक्टिव नहीं हुई है जी एस टी आर वन की लेट फीस लगना G S T R three B में। जैसे ही जी एस टी आर वन की late fees G S T R three B में स्टार्ट होगी मैं आपको अपडेट करूँगी, अभी नहीं हो रही है। तो इस तरह का जो पोस्ट आ रहा है जिसको लेकर के काफ़ी कन्फ्यूजन क्रिएट हो रही है, तो वो मैंने यहाँ पे क्लियर की है आप सभी के साथ कि अभी केवल और केवल अगर आपकी लेट फीस लग करके आ रही है तो वो G S T R three B अगर आपने लेट फाइल करी है तो G S T R three B की लग करके आ रही है, अभी G S T R one की लेट फीस लग करके नहीं आ रही है। तो इससे कंफ्यूज मत होइए। तो ये एक छोटा सा इंपॉर्टेंट अपडेट था, I hope आपको लिए रेलिवेंट रहा हो। Thank you for watching.